भोजपुरी सिंगर और सुपरस्टार खेसारी लाल यादों ने ट्वीट कर अपने हालात की तुलना दिवंगस शुशान सिंग राजपूत से की है खेसारी लाल यादों ने ट्वीट कर कहा कि बिहार पुलिस उनके साथ वही कर रही है जो कुछ समय पहले शुशान सिंग राजपूत के साथ हुआ था परिशान खेसारी लाल यादों ने कहा कि उन्हें काफी दोडाया जा रहा है और पुलिस उनकी FIR तरज नहीं कर रही दरसल ये मामला पवन सिंग और खेसारी लाल के बीच हुई उठापटक से जुड़ा है जिसमें हुआ कुछ यूँ कि पवन सिंग के एक फैन ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो अपलोड कर दिया इस वीडियो में उन्होंने काफी अशलील शब्तों का इस्तेमाल किया और खेसारी के साथ-साथ उनकी फैमिली के लिए भी काफी अनापशनाप कहा इसके बाद खेसारी लाल बिहार पुलिस से मदद की उमीद लेकर पहुँचे लेकिन बताया गया कि उन्हे कोई मदद नहीं मिली जिसके बाद अब खेसारी लाल ने एक ट्वीट कर लिखा कि आज बिहार पुलिस मेरे साथ भी वहीं कर रही है जो कुछ वक्त पहले भाई शुशान सिंग राजपूत के साथ हुआ था ये वहीं समू है जिन्होंने अपने मन से FIR करके पूरा नाटक किया जिनसे उनको राजनेतिक लाभ मिला या मिलेगा और आज मुझे हर तरह से दोडाया जा रहा है FIR दर्ज भी नहीं हो रही है हलाकि खेसारी के इस ट्वीट पर एक यूजर ने उन्हें उल्टा ही सुना डला यूजर ने लिखा खेसारी लाल यादो तुम एक सेलेब्रिटी हो इसलिए तुम ट्वीटर से माइलेज लेने की कोशिश कर रहे हो जो नर्क तुमने भोजपूरी जगत में फैलाया है पाप का फल तुम्हें यहीं भोगना है आज ही एलान क्यों नहीं कर देते कि आज के बाद एक भी अशलील गाने नहीं गाओगे देखो जनता कैसे तुम्हारे पीछे आकर खड़ी हो जाएगी वहीं एक अन्य यूजर ने लिखा कि F.I.R. होना भी चाहिए तुम और बाकी कोई भी सिंगर अशलील गाना गाकर समाज के साथ जितना बुरा किया है तुम्हारी यहीं सजा है जिस वीडियो को लेकर खेसारी ला लिया दो बिहार सरकार और बिहार पुलिस से मदद मांग रहे हैं उसका वीडियो उन्होंने खुद शेयर किया था उस वीडियो को शेयर करते हुए खेसारी ने लिखा था मेरी नितीश कुमार जी और बिहार पुलिस से निवेदन है कि इस मानसिक विक्षिप्ट और जहरीले इंसान पर एक्शन ले गाली ही नहीं बलकि मेरी बीवी और बेटी को रेप की धमकी दे रहा है मुझे उम्मीद है कि मुझे नियाय मिलेगा और ऐसे जहरीले लोगों के खिलाब सक्त कारवाई की जाएगी आपका खेसारी जो को लिए जाएगी विक्षने की देए मुझे चजजदेरी जारे विक्षिपट you